ये बड़ा सूजी का बड़ा जो देखने में इतना अच्छा लगता है, वो खाने में भी स्वाद है और इसको हम झटपट से बना सकते हैं। अगर किसी को जैसे दाल भिगोना भूल गए और वड़ा खाना मन, खाने का मन है तो आप इसको झटपट से घर पर बड़ी जल्दी आसानी से बना सकते हैं। जैसे घर में सूजी हो और बिल्कुल ही कम इंग्रेडिएंट के साथ हम इसको इंस्टेंट बना सकते हैं। मैं आज अपनी रेसिपी में सूजी से बनने वाला वड़ा बहुत ही जो स्वादिष्ट है और बहुत ही जल्दी बन जाता है, उसकी रेसिपी लेकर आई है। अपनी रेसिपी में चलो देखते हैं कि हम इसको कैसे बना सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं Santosh, welcome to my YouTube channel delicious pakwaan. Suji vada बनाने के लिए सबसे पहले मैं एक बॉल में दो कप सूजी के लूँगी और उसमें एक कप के करीब दही का लूँगी। अब मैं जो सूजी और दही है इसको अच्छे से मिक्स कर दूँगी ताकि एक स्मूथ बैटर बन जाए, क्योंकि दही मिलाने से जो सूजी है थोड़ी वो फूल जाती है। अब मैं यहाँ पर थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी इसके साथ ताकि जो हमारा बैटर है स्मूथ बन जाए। बहुत ज़्यादा हमने पानी नहीं लेना, हल्का सा इसको बैटर ही बनाने के लिए ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए। तो जब ये हमारा पूरी तरह बैटर बन जाएगा, दही के साथ मिक्स हो जाएगा, तब मैं इसको ढक कर रख दूँगी दस मिनट के लिए, क्योंकि जो सूजी है वो फूल जाती है। सूजी फूलने के बाद मैं देखूँगी, दस मिनट के बाद देखूँगी जो सूजी फूल चुकी है उसमें मैंने एक चम्मच लिया garam masala और एक चम चम्मच लिया मैंने red chilli powder और जिंजर और garlic paste, लहसुन अदरक का पेस्ट लिया एक चम्मच। यहाँ पे मैंने हरी मिर्च है पेस्ट लिया, उसमें नमक भी मिलाया हुआ है। और अब यहाँ पर लूँगी मैं धनिया की पत्तियाँ और उसके साथ मैंने लिया कड़ी पत्ता, उसको चॉप किया हुआ। इन सभी मसालों को अपने हाथ से मिक्स कर दूँगी, क्योंकि हमारी सूजी है जो जब फूल जाती है पानी के साथ सॉफ्ट बैटर बन जाता है। अब मैं हल्के हाथों से एक पेड़ा बनाऊँगी, जैसे हम पेड़ा बनाते हैं, लोई बोलते हैं जिसको। पेड़ा बनाने के बाद इसको हम सॉफ्ट हाथों से बीच में से ऐसे होल कर देंगे। जब भी ये होल कर देंगे, बिल्कुल एक एकदम ये बाज़ार जैसा हमारा बड़ा बनकर तैयार होता है। और उसके साथ मैंने जैसे एक तरफ से मैं बड़ा बना रही हूँ, तो मैंने साइड में कढ़ाई में तेल भी गर्म होने के लिए रखा हुआ है। अब ये मैं उसमें बड़ा बनने के लिए तैयार पकने के लिए डाल दूँगी तेल में। तेल को हमने बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं रखना, लेकिन हाई फ्लेम पे गर्म करके उसको हम लो से मीडियम रखना है, क्योंकि जो हमारे ऐसे बड़ा है अंदर से पक जाएगा अगर हमने तेज़ फ्लेम पे रखा है तो वो जल जाएगा, अंदर से पकेगा नहीं। ऐसे देखो हम वड़ा तैयार कर रहे हैं, ये कितने अच्छे बन रहे हैं। और इसको हम ऐसे साइड इसकी पलट देंगे। साइड पलटते हुए हम इसके ऊपर एकदम से हमारा जो वड़ा बनकर तैयार हो जाएगा। और बिल्कुल ये एकदम सॉफ्ट बनते हैं, बाज़ार जैसे बनते हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि हमने दाल से ही बनाने हैं, अगर हमारा मन हो तो वड़ा खाने का सांभर है, सांभर के साथ खा सकते हैं। आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करना। ये देखो कितना अच्छा वड़ा बिल्कुल बनकर तैयार हो गया एकदम। जैसे हम बाज़ार से खाते हैं तो एकदम रेस्टोरेंट किसी ढाबे से भी कितने अच्छे बन जाते हैं घर पर ही और बड़ी आसानी से बन जाते हैं। ऐसे हम फिर से बनाएंगे और बड़े एक एक करके जो जो दूसरा बैटर बचा है तो उसके साथ भी हम ऐसे ही सेम प्रोसेस को फॉलो करते हुए दूसरे बैटर भी को बड़ा बना देंगे। अब ये तो एक तरीका था बड़ा बनाने का। अब मैं यहाँ पर दूसरे तरीके से भी आपको बड़ा बनाना बताऊंगी कि हम इसको और आसानी से भी कैसे बना सकते हैं। जैसे हमने फिर दूसरे बैटर के बड़ा बनाया, पेड़ी, पेड़ा लिया और उसको छन्नी ली हमने, जो हमारे पास आम घर में होती है, टी स्टेनर जिसके साथ चाय छनते हैं, हम उसकी दूसरी साइड में रखकर इसको ऐसे पेड़ा बना के रख के बीच में से होल करके ऐसे इसमें डाल देंगे, जैसे कि अपने वीडियो में मैं दिखा रही हूँ। तो ये बहुत ही आसानी से हम बना सकते हैं। अगर कोई बिल्कुल पहली बार बना रहा है तो उससे नहीं बन रहे तो इस तरीके से बना सकते हैं। आपको जो भी तरीका अच्छा लगे आप उस तरह से बड़ा बना सकते हैं। हम जो भी बाकी बचा हुआ सारा हमारा बैटर है, चाहे हम छन्नी के साथ चाहे हम हाथ के साथ, दोनों तरीके से बड़े आसानी से हम बड़े को बना सकते हैं। ये बहुत ही झटपट बनकर तैयार हो जाते हैं और खाने में भी स्वाद होते हैं। अगर इसको बनाने का जब भी मन करे तो इस तरीके से आप बना सकते हैं। आप मेरी रेसिपी ट्राई ज़रूर करना और मेरे को कमेंट करके बताना कि आपको ये मेरा बड़ा बनाने का तरीका कैसा लगा। और अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे को कमेंट करके कमेंट भी करके बताना, लाइक करना मेरे चैनल को, शेयर करना और सब्सक्राइब करना। ये देखो हमारे सारे बड़े बनकर तैयार हो चुके हैं, देखने में कितने अच्छे हैं और ये झटपट बनकर तैयार हो जाते हैं। और इस रेसिपी को आप ट्राई ज़रूर करना, ये खाने के लिए अब तैयार हो चुके हैं।